सभी का स्वागत है। और देखिए, आप सभी के सामने मैंने इस जगह Bank Nifty का चार्ट ओपन किया है। Bank Nifty के चार्ट को अगर आप देखोगे तो कंटिन्यू अपने हाई से इसमें लोअर टू लो आपको बनते हुए दिखाई दे रहा है, यानी एक अच्छी खासी गिरावट हमको दिखाई दे रही है। मंडे के दिन मार्केट कैसे ओपन हो सकता है, यानी अगर हम बात करें सोमवार को कॉल या पुट कहाँ पर बाइंग करना चाहिए, उसके पीछे का क्या लॉजिक होने वाला है, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हम बड़े चार्ट पर बड़े पैटर्नों की बात करते हैं। जैसे कि देखिए, मैंने आपको बताया था कि बड़े चार्ट पर बड़े पैटर्न जो आपको दिखाई दे रहा है वो ऊपर के लेवल से गिरावट हमको दिखाई दे रही है, जो कि अगर हम बात करें तो यहाँ पे 35,540 से देखिए जो इसमें गिरावट आना चालू हुई है वो कंटिन्यू बनते हुए दिखाई दे रही है। अब देखिए, ऐसा नहीं है कि मार्केट इसमें देखिए कंटिन्यू गिरावट दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें तो इस जगह लो लो टू लो देखिए बनता हुआ दिखाई दे रहा है, लो टू लो इस जगह बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी मार्केट देखिए नीचे की साइड कैसे जा रहा है, एक लो के बाद दूसरा लो नीचे की साइड बना रहा है, फिर एक लो के बाद दूसरा लो इस जगह बनाते हुए दिखाई दे रहा है, यानी इसकी वैल्यू नीचे की साइड जा रही है, ठीक है। क्योंकि मार्केट किस तरीके से काम करता है, इस तरीके से काम करता है अगर इसमें गिरावट आती है तो, ठीक है। दूसरी चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी इसने लो क्या मारा था, अगर हम इस प्राइस की बात करें जो कि इसका देखिए लो था वो था चौंतीस हज़ार चार सौ साठ रुपये का इसका लो था, ठीक है जी, आपका लो था। और अगर हम हाई की बात करें तो इस जगह हाई क्या दिखाई दे रहा था आपको, चौंतीस हज़ार चौंतीस हज़ार नौ सौ के समथिंग का हाई था। मैंने आपसे क्या बात क्लियर किया था, मैंने आपसे बात क्लियर किया था कि अगर मार्केट हाई पे ओपन होता है तो हाई पे हमको क्या बाइंग करना है, इस जगह पीई ही बाइंग करना है, ठीक है। ऊपर के साइड हमको सीई बाइंग नहीं करना है। इस चीज़ को मैंने बिल्कुल आपको क्लियर बोला था कि ऊपर की साइड बिल्कुल आपको सीई बाइंग नहीं करना है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए ऊपर के लेवल पे जो मार्केट में जो सेलिंग हो रही है वो कहीं ना कहीं एफ I S और डी I S के हिसाब से देखिए सेलिंग आपको देखने को मिल रही है, ठीक है, जिसके वजह से देखिए मार्केट में एक सेलिंग आपको अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। और देखिए इसका लॉजिक भी मैंने आपको बताया था और हमने देखिए अपने Telegram चैनल पे कॉल भी पब्लिश किया था इस जगह, जिसमें काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हमको देखने को मिला। क्योंकि मार्केट में अगर आप देखो तो ऊपर के लेवल पे जो पुट है उसमें काफ़ी अच्छी सेलिंग हमको देखने को मिली, जिसके वजह से एक अच्छा प्रॉफिट हमको देखने को मिला। और इसका Telegram चैनल का लिंक तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, बिल्कुल फ्री है, कोई चार्ज नहीं है, तो किस बात की देरी है, Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ मैं आपको कंटिन्यू बताना चाहूँगा कि अभी आप देखोगे तो मार्केट लो टू लो का काम करते हुए दिखाई दे रहा है, यानी अगर हम बात करें तो इसमें देखिए एक वैल्यू और आपको दिखाई देती है, जो कि अगर हम बात करें तो चौंतीस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये की वैल्यू हमको इसमें दिखाई देती है। क्योंकि देखिए पैंतीस हज़ार पाँच सौ साठ मैंने इस, इस जगह इसलिए बताया क्योंकि आपको याद होगा कुछ समय पहले मैंने आपको एक गैप के बारे में बताया था, जो कि गैप इस जगह बनता हुआ दिखाई दे रहा था। अभी भी वो गैप आपका फिल नहीं हुआ है। अगर मार्केट इसके नीचे जाता है तो फिर हमको और नई सेलिंग देखने को मिलेगी और हमको पीई बाइंग करने का मौका मिलेगा। दूसरी चीज़ अगर आप देखो तो यहाँ पे आपको देखिए क्या दिखाई दे रहा है कि आपको इस जगह देखने को मिलेगा एक अच्छा खासा इस जगह वॉल्यूम देखने को मिला था, जिसके वजह से देखिए मार्केट ऊपर की साइड गया था। लेकिन उसके बाद अगर आप देखोगे तो कंटिन्यू आपको क्या वॉल्यूम दिखाई दे रहा है, कंटिन्यू सेलिंग का वॉल्यूम दिखाई दे रहा है। यानी मार्केट में कहीं ना कहीं जो आपका एफ आई एस और डी आई एस है वो ऊपर के लेवल से सेलिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं। देखिए पहले कॉल को हम कैसे बाइंग कर सकते हैं, उसके पीछे का क्या लॉजिक होने वाला है। तो सबसे पहले तो अगर आप देखोगे तो मार्केट में देखिए दो तरीके के पैटर्न चलते हैं। आपको सबसे पहले ये समझना चाहिए, पहले मार्केट को आपको व्यू निकालना चाहिए। अभी आप व्यू देखोगे मार्केट का तो क्या हो रहा है, देखिए मार्केट ने इस जगह से तेज़ी दिखाया, कंटिन्यू तेज़ी दिखाया और उसके बाद क्या हो रहा है, मार्केट नीचे की साइड जा रहा है। ठीक है, नीचे की साइड इस जगह जाते हुए दिखाई दे रहा है। यानी इसका पहले व्यू क्या था, पहले व्यू इसका तेज़ी का था और अब गिरावट का व्यू है। और एक लेवल मैं आपको और बताना चाहूँगा कि पहले हमने आपसे बोला था कि भाई इस लेवल से सेलिंग कीजिए, यानी पैंतीस हज़ार से आप सेलिंग कीजिए। फिर मैंने आपको बताया इससे पहले कि फिर आप इस जगह चौंतीस हज़ार नौ सौ से कीजिए। उससे पहले मैंने आपको बताया था कि इस जगह पैंतीस हज़ार दो सौ से कीजिए और उससे पहले मैंने आपको बताया था पैंतीस हज़ार चार सौ से कीजिए। जैसे जैसे मार्केट नीचे की साइड जा रहा है वैसे वैसे हम इसमें लेवल नीचे की साइड करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो अब इसमें जो आपको रजिस्टेंस देखने को मिलता है वो इस जगह चौंतीस हज़ार नौ सौ के समथिंग का देखने को मिलता है। अगर मार्केट आपको ऊपर की साइड ओपन होता भी है, जो चौंतीस हज़ार नौ सौ के समथिंग ओपन होता भी है, तो इस जगह हम क्या कर सकते हैं, मार्केट में सेलिंग कर सकते हैं, ऊपर की साइड हम सेलिंग कर सकते हैं। इसमें हम और क्या करेंगे, इसमें हम सौ पॉइंटों का कंफर्ट ले लेंगे, यानी पैंतीस हज़ार के आसपास हम सेलिंग करेंगे, क्योंकि एक हाई इसका बन चुका है इस जगह, एक और हाई बनाने की कोशिश करेगा और ऊपर से सेलिंग हमको देखने को मिलेगी। तो हम पहले कॉल को कैसे बाइंग कर सकते हैं, अगर मार्केट आपको पैंतीस हज़ार के पास मिलता है तो इस जगह आपको पीई बाइंग करने का सोचना है। मैंने क्या बोला, सोचना है, ठीक है। फिर उसके बाद ये क्या करेगा, पैंतीस हज़ार के आसपास कंसोलेट करेगा और कंसोलेट करने के बाद जैसे ही ये पैंतीस हज़ार के नीचे जाता है तो हम इसमें पुट पुट की पोजीशन बना लेंगे, ठीक है। क्या बना लेंगे, पुट की पोजीशन बना लेंगे। अब कंसोलेट कैसे करता है जी मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। आप इस जगह देखोगे ना, ये मार्केट देखिए कंसोलेट कर रहा है, कंसोलेट करने के बाद फिर ये एक नीचे की साइड जंप दिया है, ठीक है। इससे पहले भी अगर आप देखो तो ऊपर की साइड देखिए मार्केट ने काफ़ी बार देखिए कंसोलेट किया था इस जगह और फिर उसके बाद देखिए मार्केट ने नीचे की साइड जंप दिया था। तो इस तरीके से ये कंसोलेट करेगा, ठीक है। तो हमको ऊपर की साइड इसमें क्या बाइंग करना है, पुट ही बाइंग करना है, ठीक है। फिर हमारा देखिए टारगेट क्या होगा, तो पहले टारगेट की हम बात कर लेते हैं इस जगह। पहला टारगेट आपका होगा चौंतीस हज़ार नौ सौ का, जो कि आपको नीचे की साइड देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की अगर हम बात करें तो दूसरा टारगेट जो आपको देखने को मिलेगा वो इस जगह देखिए चौंतीस हज़ार सात सौ पचास का। और लास्ट टारगेट की अगर हम बात करें तो इस जगह चौंतीस हज़ार छः सौ का आपका लास्ट टारगेट देखने को मिलेगा। यानी अगर हम बात करें तो बड़े टारगेट के लिए इसमें हम काम करेंगे जो कि आपको 400 पॉइंट के देखने को मिल सकते हैं। देखिए अब मैंने आप सभी के सामने ऑप्शन चेन का डेटा ओपन किया। आप सभी को याद होगा कि अभी जब मैंने हाल ही में एक वीडियो आपके लिए पब्लिश किया था उसमें मैंने आपसे बोला था कि जो ऑप्शन चैन का डेटा है उसमें डेटा काफ़ी ज़्यादा कम है, तो मार्केट कहीं ना कहीं कंसोलिडेट करते हुए दिखाई दे सकता है। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। अब यहाँ पे देखिए उस डेटा के बारे में मैं फिर से आपको बताना चाहूँगा। अभी क्या हुआ है, मार्केट में नया ऑप्शन चेन आपको दिखाई दे रहा है, यानी अगर हम बात करें तो सात लाख देखिए साठ हज़ार के समथिंग का इसमें क्या दिखाई दे रहा है, ओ आई आपको दिखाई दे रहा है, जो कि कॉल के साइड आपको इस जगह देखने को मिल जाता है। लेकिन उसी जगह अगर मैं बात करूँ पुट की, तो पुट में आपको कितना दिखाई दे रहा है, पुट में आपको दिखाई दे रहा है छः लाख सत, छः लाख सत्रह हज़ार का, जो कि कहीं ना कहीं देखिए इस जगह आपका कम डेटा दिखाई दे रहा है। और कहीं ना कहीं अगर हम डिफरेंस की बात करें तो एक लाख चालीस हज़ार के समथिंग का देखिए इसमें आपको डिफरेंस देखने को मिल जाता है कॉल और पुट के साइड। अब इसमें देखिए एक चीज़ नोटिस करने वाली है, इसको बिल्कुल नोट कीजिए, ठीक है। जब भी मार्केट में गिरावट आती है तो उसमें आपको ओआई बढ़ता हुआ दिखाई देता है, लेकिन अभी सबसे ज़्यादा गिरावट आपको किस में दिखाई दे रही है, इसमें पुट के अंदर दिखाई दे रही है। देखिए सबसे ज़्यादा जो प्रीमियम किस में कम हुआ है, पुट में हुआ है। और अगर हम कॉल में बात करें तो कॉल में इतना ज़्यादा प्रीमियम कम नहीं हुआ है। अगर आप देखोगे तो बाईस तेईस के आसपास का प्रीमियम देखिए इस जगह कम हुआ है, लेकिन अगर हम इस जगह पुट की बात करें तो यहाँ पर नब्बे, एक सौ दस, एक सौ बीस के आसपास का प्रीमियम कम हुआ है। अब इसमें भी देखिए अगर हम बात करें तो अभी हमने क्या बात किया था कि मार्केट अगर चौंतीस हज़ार एक जगह देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा चौंतीस हज़ार छः सौ के नीचे जाता है तो कहीं ना कहीं आपको एक पैनिक देखने को मिल सकता है। फिर जो कि आपको देखिए नीचे की साइड टारगेट देखने को मिलेगा चौंतीस पाँच सौ, चौंतीस चार सौ, चौंतीस तीन सौ, चौंतीस दो सौ, यानी कहीं ना कहीं चौंतीस दो सौ तक के नीचे के रास्ता इसमें खुलता हुआ दिखाई देता है। तेज़ी हमको कब देखने को मिलेगी, जब ये पैंतीस हज़ार के ऊपर निकलेगा, क्योंकि देखिए पैंतीस हज़ार के ऊपर निकलना काफ़ी मुश्किल है। इसमें एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि पुट में देखिए गिरावट आई, पुट में क्या हुआ मैं इस जगह बताना चाहूँगा, पुट में गिरावट आई, गिरावट आने के बाद भी जिन लोगों ने इस जगह सौ रुपये पे जो पुट खरीदा था उन्होंने नीचे देखिए एवरेज नहीं किया, यानी इस जगह ऑल नहीं खरीदा है, जिसके वजह से आपको इसमें क्या दिखाई दे रहा है, जो ओ आई है पुट का वो आपको कम दिखाई दे रहा है, पुट का जो ओ आई है वो कम दिखाई दे रहा है, ठीक है, जबकि इसको बढ़ना चाहिए था। और उसी में अगर हम बात करें तो कॉल में क्या दे रहा है कि कॉल में देखिए प्रीमियम कम हुआ है, इस जगह देखिए प्रीमियम आपको काफ़ी ज़्यादा कम हुआ है, लेकिन उसके बाद भी लोगों ने इस जगह सी ई बाइंग नहीं किया है। अगर देखिए मार्केट फ्लैट ओपन हुआ है, कोई ज़्यादा आपको तेज़ी नहीं, कोई ज़्यादा मंदी नहीं, तो उस लेवल में हमको कैसे काम करना चाहिए। तो देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया तेज़ी का तो मैंने आपको बता दिया है कि भाई ऊपर की साइड आपको जो रेजिस्टेंस दिखाई देता है, इस जगह हम इसमें मंदी कर सकते हैं ऊपर के लेवल पे। लेकिन अगर मार्केट देखिए नीचे की साइड किस लेवल को ब्रेक करता है, जिस जगह हम मंदी कर सकते हैं, तो वो मैं आपको बताना चाहूँगा जे वाला लेवल, जो कि आपको कहीं ना कहीं इस जगह दिखाई देता है।
चौंतीस हज़ार पाँच सौ अस्सी का। अब ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए दो चीज़ें मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा। आपको याद होगा कि मैंने Telegram चैनल पे आपको कॉल दिया था और इसमें देखिए जे वाला लेवल मैंने आपको समझाया था, जो आपका देखिए इस जगह रजिस्टेंट था ना, देखिए जे वाला पॉइंट आपका रजिस्टेंट था, जे पॉइंट आपका क्या था, रजिस्टेंट था, और आने वाला देखिए क्या हो जाता है, उसी लेवल से साइकोलॉजी लेवल से आपको गिरावट देखने को मिला, ठीक है। उसी जगह से आप देखोगे साइकोलॉजी लेवल से आपको एक गिरावट देखने को मिली थी, जो कि आपका जे वाला पॉइंट था। देखिए मैं आपको वो भी दिखाना चाहूँगा, ठीक है, क्योंकि जब तक आपका डाउट क्लियर नहीं होगा ना, जब तक देखिए पैसा नहीं बनता है। देखिए इस वाले पॉइंट से देखिए आपको गिरावट देखने को मिली थी और मार्केट काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से आपको नीचे की साइड आता हुआ दिखाई दिया। तो अगर मार्केट देखिए इस जगह फ्लैट ओपन होता है, यानी आपका इस जगह आपका एक फ्लैट ओपनिंग आपको देखने को मिला, मार्केट ने थोड़ा कंसोलेट किया, कंसोलेट करने के बाद अगर ये नीचे की साइड ब्रेक कर देता है, किस लेवल को आपका, जी मैं आपको बताना चाहूँगा चौंतीस हज़ार पाँच सौ अस्सी के लेवल को, इसको ब्रेक करना चाहिए। देखिए आपको पैनिक में इस जगह कुछ भी बाइंग नहीं करना है, लेवल को ब्रेक करने दीजिए। हम क्या करते हैं, पहले ही अपने मन में सब सवाल बना लेते हैं कि भाई ऐसा होगा, ऐसा होगा, ऐसा नहीं, पहले ब्रेक करने दीजिए इस लेवल को, उसको ब्रेक करने के बाद फिर हम पुट बाइंग करेंगे, ठीक है। इस चीज़ को आप समझिए। देखिए कैंडल जो आपका बना है ना, यहाँ पर मैं कैंडल भी बना देता हूँ, जो कैंडल बना है, ठीक है। इस कैंडल में आपको क्या देखना है कि जो कैंडल जो बना है इसमें रेड क्लोजिंग होना चाहिए, यानी जो रेड कैंडल बनेगी तो हमारे लिए काफ़ी अच्छा बेनिफिट हो इस जगह देखने को मिलेगा। और प्लस अगर ये कंसोलेट करने के बाद होगा तो काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि आपको याद होगा कि देखिए इसने पहला सपोर्ट इस जगह लिया था, सपोर्ट लेने के बाद इसने हाई मारा, इस हाई पे देखिए हमने पीई बाइंग करने की राय दी थी, हम कंटिन्यू इस जगह पीई बाइंग करने की राय दे रहे हैं, हम सी तो सीई तो दे ही नहीं रहे हैं इस जगह, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए मार्केट ने कंटिन्यू इस जगह कंसोलेट किया कुछ समय तक, तो ये हमारा क्या हुआ कि बेस हुआ। जब भी अपने बेस को कोई मार्केट इस जगह ब्रेक करता है तो उसमें हमको सेलिंग देखने को ही मिलती है, ठीक है। तो फिर हमारा देखिए टारगेट क्या होगा, तो इस जगह देखिए टारगेट की मैं बात कर लेता हूँ। अगर चौंतीस हज़ार पाँच सौ अस्सी के नीचे जाता है तो हमारा पहला टारगेट जो आपको देखने को मिलेगा वो इस जगह देखिए मैं आपको लिखना चाहूँगा चौंतीस हज़ार चार सौ साठ का हमको पहला टारगेट देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की बात करें तो इस जगह चौंतीस हज़ार तीन सौ पचास का हमको देखने को मिलेगा और लास्ट टारगेट की बात करें तो चौंतीस हज़ार दो सौ चालीस का हमको देखने को मिलेगा। यानी हम इन तीन टारगेट के लिए मार्केट में काम कर सकते हैं। अगर मार्केट इस जगह चौंतीस हज़ार पाँच सौ अस्सी, चौंतीस हज़ार पाँच सौ, पाँच सौ अस्सी के नीचे अगर मार्केट जाता है तो इन टारगेट के लिए हम मार्केट में काम कर सकते हैं। कंसोलेट करने के लिए जाएगा तो काफ़ी अच्छे मूव हमको देखने को मिलेंगे। देखिए अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह वन आवर्स का चार्ट ओपन किया। वन आवर्स के चार्ट पे अगर आप देखोगे तो हमको हमेशा अपने अतीत से देखिए सीखना चाहिए। और यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें मैं आपको इस जगह क्लियर करना चाहूँगा जो कि आपको काफ़ी कुछ देखिए इस जगह सिखा सकती है। सबसे पहले तो देखिए मैं इस जगह एक लेवल में आपको बताना चाहूँगा।
सबसे पहले देखिए मैंने मार्केट में ये आपको बता दिया है कि मार्केट अगर ऊपर की साइड ओपन होता है तो हमको कैसे काम करना चाहिए। मैंने आपको ये बता दिया है कि मार्केट अपने लो के नीचे जाता है तो कैसे काम करना चाहिए। अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि अगर मार्केट आपका नीचे की साइड ओपन हो जाता है तो कैसे काम करना चाहिए। तो नीचे की साइड देखिए मुझे एक लेवल काफ़ी अच्छा दिखाई देता है जो कि आपको इस जगह मैं दिखाना चाहूँगा, इस जगह मैं लिखना भी चाहूँगा, जो कि आपका तैंतीस हज़ार नौ सौ का लेवल। ये लेवल मुझे काफ़ी अच्छा दिखाई देता है अगर मुझे इस जगह सीई बाइंग करना है तो मार्केट के अंदर। अब ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि ये आपका क्या था, ये आपका रेजिस्टेंट पॉइंट था, ये आपका क्या था, रेजिस्टेंट पॉइंट था। और ये मैंने आपको समझा के रखा है कि जो रेजिस्टेंट होता है वो आने वाला क्या हो जाता है, सपोर्ट हो जाता है। तो कहीं ना कहीं हमारा मार्केट में जो नीचे की साइड सपोर्ट है, मार्केट नीचे ओपन होता है, कंसोलिडेट करता है, कंसोलिडेट करने के बाद ऊपर देखिए इस जगह जंप देता है, तो हम इसमें सीई बाइंग करके चल सकते हैं। अब देखिए मैं इस जगह एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा। आपको याद होगा कि मार्केट देखिए पहले तेज़ी के साथ ऊपर गया था। देखिए ये आपको मैं बहुत पहले की बात बता रहा हूँ, ये तेज़ी के साथ ऊपर गया था। और तेज़ी के साथ कैसे जाता है मार्केट, कैसे जाता है तेज़ी के साथ, एक इस जगह देखिए लो से हाई मारता है इस जगह और फिर लो मारता है, ठीक है, ऐसे इसमें पैटर्न बनते हैं। लेकिन मंदी में जब आता है तो मंदी में क्या होता है कि इसने जब हाई मारा तो उसके बाद इस एक सेलिंग देखने को मिलती है, फिर हाई मारा उसके बाद फिर सेलिंग देखने को मिलती है, हाई मारा तो उसके बाद फिर सेलिंग देखने को मिलती है। तो ये जो हाई है जो आपका इस जगह बनते हुए दिखाई दे रहा है, इस हाई को हमको सेलिंग के हिसाब से काम करना है, ठीक है। तो अगर हमको मार्केट नीचे के साइड मिलता है तो हम इसमें सीई बाइंग करके चल सकते हैं, ऊपर बाइंग नहीं करना है, ऊपर बाइंग नहीं करना है सीई, हम नीचे बाइंग करने के लिए तैयार हैं। प्लस हमको एक कंडीशन और देखना है। देखिए मैं इस जगह आपको समझाता हूँ। मार्केट आपका नीचे की साइड आया, कंसोलिडेट किया, कंसोलिडेट करने के बाद ऊपर की साइड निकल गया, यानी अपने हाई के ऊपर निकला। और इसमें एक चीज़ और आपको देखना है कि तैंतीस हज़ार नौ सौ के नीचे नहीं जाना चाहिए, यानी जो कैंडल आपका बन रहा है इसके ऊपर ऊपर आपका एक रेड, इस जगह ग्रीन कैंडल बनना चाहिए, रेड कैंडल नहीं बनना चाहिए, जो कि ओपनिंग नीचे क्लोजिंग ऊपर देना चाहिए। अब इसमें देखिए हमारा टारगेट क्या होगा, तो टारगेट की हम बात कर लेते हैं। अगर मार्केट हमको नीचे की साइड मिलता है तो पहला टारगेट तो देखिए इस जगह चौंतीस हज़ार का होगा, क्योंकि ये साइकोलॉजी लेवल है इसलिए हमने इसको पहला टारगेट रखा है। दूसरे टारगेट की अगर हम बात करें तो चौंतीस हज़ार एक सौ पचास का हम इसमें टारगेट रखेंगे। और तीसरा और लास्ट टारगेट की बात करें तो इस जगह चौंतीस हज़ार तीन सौ का हम इसमें रखेंगे। यानी अगर हम बात करें तो नीचे के लेवल से इसमें भी आपको 400 पॉइंट के टारगेट देखने को मिलते हैं, जो अपने आप में काफ़ी कुछ इस जगह अच्छा प्रॉफिट बना के दे सकते हैं। बाकी लॉजिक मैंने आपको समझा के रखा है, लेवल मैंने आपको समझा के रखा है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।